जरोखा चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं और आज हम ICSE सिलेबस से पाठिपुस्तक सहित सागर में सम्मिलिक गिर्धर कवी की कुंडलिया ले रहे हैं तो इस पर आधारित प्रश्णों के उत्तर आपको देने हैं परल्तु मैं इन कुंडलियों का अर्थ भी आपको बताऊंगा ताकि प्रश्णों में अगर कोई परिवर्तन होता है दूसरे तरह से पूछे जाते हैं तब भी आप उनका उत्तर दे सकें क्योंकि अगर आपको कुंडलियों वाले छंद का अर्थ ग्यात है तो फिर आपको उ उत्तर देने में कोई दिक्कत नहीं होगी तो चलिए शुरू करते हैं गिर्धर की कुंडलियां पहला है लाखी में गुण बहुत सदा राखिये संग गहरी नदी नाली जहां तहां बचावे अंग तहां बचावे अंग जपट कुत्ता कई मारे दुश्मन दावा गीर जाय सुनो है दूर के बाठी सब हत्यार च्छान हाथ में लीजे लाठी शब्दार्थ इसके देख लेते हैं कुछ कठी शब्द हैं गहरी ने गहरी दावागी हमला करने वाले और तिन्हु याने उन्हें भी बाठी याने निवासियों तो इसकार्थ हुआ कि गिर्धर कव होती है उसनों बहुत से गुण होते हैं इसलिए उसे सदा ही अपने साथ रखना चाहिए अगर कहीं गहरी नदी हो तो लाठी के सहारे गहराई को नापते हुए उसे पार किया जा सकता है नाली पढ़ जाए तो नाली को कूद करके पार करने के लिए भी लाठी काम आएगी और इस तरह हुए आपके शरीर की रक्षा करेगी यह निता गिर करके चोट लग सकती है इसके अलावा अगर कोहीं अचानक आवारा खुत्ते आपके उपर हमला कर दें तो इस लाठी से आप उनको भगा सकते हैं कोई व्यक्ति आपका दुश्वन हो और वो आप पर हमला कर रहा हो तो लाठी से आप उसका भी मुकाबला कर सकते हैं कि गिर्धर कभी कहते हैं कि है मित्रोज दूर के रहने वाले तमाम साथियों मेरी तो यही राय है कि आप सब प्रकार के अस्त्रों को त्याग दीजिए और हाथ में अपने हमेशा लाठी रखिए अब हम इस पर अधारित प्रश्णोत्तर करते हैं पहला है लाठी की वशेष्था बताईए उत्तर लाठी की वशेष्था यह है कि उसमें कई गुण होते हैं वयानेक प्रकार से काम आती है दूसरा है लाठी कहां कहां मनुष्य के लिए काम आती है तो तर है गहरी नदी नाली कुत्तों शत्रों आदी से जब हमें अपनी रक्षा करनी हो तो लाठी का उप्यों वहां पर बहुत महत्तुपूर्ण होता है तीसरी तीसरा प्रशन देखते हैं गिर्धर कवी क्या सलाय देते हैं उत्तर है कि गिर्धर कवी की सलाय यह है कि अन्य हत्यार बिकार हैं उनके स्थान पर लाठी अपने साथ रखना चाहिए दूसरी कुंडली कमरी थोरे दाम की बहुते आवे काम खासा मलमल वाफता उनकर राखे मान उनकर राखे मान बंद जह आड़े आवे बकुचा बांधे मोट राति को जहपट बिछावे कैंगिर्धर कविराय मिलत हैं थोरे दमरी सब दिन राखे साथ बड़ी मर्यादा कमरी इसमें कठेन सब्द एक तो बकुचा है उसे चोटी गठरी को बकुचा कहते हैं मोट यानि गठरी कहलाती है वाकता यानि महगा अर्थ है कभी कहते हैं कि जो कंबल है कमरिया है छोटा कंबल वह जो है सस्ता मिल जाता है परन्तु काम बहुत आता है लोग मलमल पहनने चाहते हैं और मलमल बहुत महंगा होता है तो मलमल ना पहन कर अगर कंबली को ओड़ लिया जाए तो उससे मान सम्मान बचा रहता है इसके अलावा अगर कहीं पर हमें कोई वस्तू बांधने के लिए ये हमारे पास बंधन नहीं है रस्ती नहीं है कपड़ा नहीं है थैला नहीं है तो ऐसे में भी हम कंबल में उन वस्तूओं को रख करके और उसकी गठ्री बना सकते हैं कहीं सोना पड़ जाए और हमाय साथ बिस्तर नहीं है पुपलब्द नहीं है तो कंबल को बिच्छा कर सोया भी जा सकता है गिर्धर कविराय कहते हैं कि यह बहुत कम सस्ते दामों में मिलती है इसलिए इसको हमेशा अपने सास रखना सारे काम आती है औरने के बिच्छाने के गठ्री बांधने के तो इसलिए कमरी का बड़ा महतु है दूसरा प्रशन है मलमल कपड़ा कैसा होता है उत्तर है मलमल का कपड़ा जो है वो महंगा होता है और सब लोग उसको नहीं पहन सकते तीसरा जो पद है उसको देखते हैं गुन के गाहक सहसनर बिनगुन लहे न कोई जैसे कागा कोकिला शब्द सुने सब कोई शब्द सुने सब कोई कोकिला सबै सुहावन दोव के एक रंग काग सब भय अपावन कहें गिरधर कविराय सुनो हो ठाकुर मन के बिनगुन लहे न कोई सहसनर गाहक गुन के जिसमें कुछ कठें शब्द हैं गाहक याने ग्रहक सहस याने हजारों लहे याने आकरशित होना अपावन याने अपवित्र और अब इसकार से जान लेते हैं कभी कहते हैं कि अगर आपके पास गुन है तो उसका मान सम्मान आदर करने वाले हजारों लोग आपको मिल जाएंगे लेकिन अगर आपके पास गुण नहीं है आप गुणहीन है तो फिर कोई भी आपको पसंद नहीं करेगा जिस्तरे से कव्वा और कोयल दोनों ही एक ही रंग के काले रंग के होते हैं परंतु उनकी वानी अलग-अलग होती है कोयल के पास मधुर वानी का गुण है लेकिन कव्वे के पास वानी उतनी मधुर मधुरता के गुण से युक्त नहीं है तो लोग कोयल की वानी को सुनने में आनंद का अनुभव करते हैं और कव्वे को अपावन अपवित्र मांते हैं रहे बेकार का यह क्या आवाज कर रहा है तो इसलिए गिर्दर कहते हैं कि भाई सब लोग इस बात को जान लीजिए कि बिना गुणों के आपको कोई भी पसंद नहीं करेगा क्योंकि सभी लोग गुण को चाहते हैं अब इसके आधार पर कुछ प्रशन है उनके उत्तर देखने पहला है गुण के प्रती सम्मान कितने लोगों के मन में हो होता है तो अतर है कि अगर आपके पास गुण है तो उसका सब्मान करने वाले हजारों व्यक्ति हो सकते हैं दूसरा है अपनी बात समझाने के लिए कवी ने किनके उदाहरन दिये हैं तो उत्तर है कवी ने कववे और कोयल का उदाहरन दिया है कि दोनों का रंग एक सा है आकार भी लगभग एक सा है परन्तु दोनों की वानी में भिन्नता है एक की वानी मधुर है एक करकश है इसलिए लोग मधुरता के गुण के कारण कोयल को पसंद करते हैं को यह को नहीं तीसरा है कोयल को क्यों पसंद किया जाता है तो उत्तर है कोयल को इसलिए पसंद किया जाता है क्योंकि वह मीठा बोलती है आप चौथा चौथी कुंडलिया साही सब संसार में मतलब का व्योहार जब लग पैसा गाट में तब लग ताको यार तब लग ताको यार यार संगी संग डोले पैसा रहे ना पास यार मुक्से नहीं बोले कह गरदर कविराय जगत यहीं लेखा भाई करत बेगरजी प्रीत यार बिरला होई साइन शब्दार थे गाट में याने पास में यार याने मित्र बेगरजी याने बिना स्वार्थ के प्रीत याने प्रेव बिरला याने कोई कोई अब इसकार देखते हैं कभी कहते हैं कि संसार में लोग बड़े स्वार्थी होते हैं वो जब तक आपके पास पैसा धन्दौलत होगी तो आपके चारों तरफ आपके दोस्त मित्रों डोलेंगे लेकिन जब पैजा पास में नहीं होगा तब वो मुख से भी बोलने के लिए आपको तैयार नहीं मिलेगे इसलिए गिर्धर कभी कहते हैं कि भाई यही संसार का चलन है इस दुनिया में बिना स्वार्थ के प्यार करने वाले प्रेम करने वाले बहुत कम लोग हैं शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति हमें मिल पाए अब इसके प्रश्ण उत्तर पहला है संसार में किस तरह के लोग होते हैं उत्तर है कि संसार में ज्यादा तर मतलबी और स्वार्थी लोग होते हैं दूसरा प्रशन है ऐसे लोग कब तक दोस्ती रखते हैं तो इसका उत्तर है ऐसे लोग तभी तक दोस्ती मित्रता रखते हैं जब तक कि हमारे पास उन पर खर्च करने के लिए धंदौलत होती है तीसरा प्रश्ण है कैसे लोगों की संख्या दुनिया में बहुत कम है उत्तर जो लोग बिना स्वार्थ के प्रेम करते हों ऐसे लोग संसार में बहुत कम होते हैं पाच्वी कुंडलिया है रहिए लटपट काट दिन बरुघामे मा सोय छाह न बाकी बैठिये जो तरुपतरों होए जो तरुपतरों होए एक दिन धोका दई है जा दिन बहे बयार तूट तब जर से जई है कहें गिर्धर कविराय छाह मोटे की गहिए पाती सब जरी जाए तव छाह में रहिए शबदार देखिए लटपट याने शीद्रता से गामे याने धूप में तरु याने पेड पतरों याने पतला कमजोर बयार याने हवा और पाती याने पत्ते गिर्धर कवी कहते हैं कि देखे आप अगर धूप में सोना पड़े तो उसमें भी आप पीछे मत हखिए धूप में भी सो लीजिए लेकिन किसी पतले पेड़ की छाया में सोने का जोखम मत उठाईए क्योंकि अगर वे पतला पेड़ हवा चल पड़ी तो जल से ही उखड़ जाएगा और आपका नुक्सान करेगा आपके उपर गिरेगा आपके शरीर को वे किसी नुक्सान पहुंचाएगा तो इसलिए हमेशा किसी मोटे पेड़ की छाया को ही ग्रहन करना चाहिए क्योंकि अगर उसमें पत्ते नहीं भी हो तब भी उसके शाखाएं इतनी मोटी और लंबी चौड़ी होती है कि उनसे हमको छाया मिल सकती है तो इसके आधार पर कुछ प्रस्वोत्तर है कवी कहता है पहले पेड़ की छाया में पतले पेड़ की छाया में क्यों नहीं बैठना चाहिए उत्तर है पतला पेड़ कभी भी तूट सकता है इसलिए उसकी छाया में नहीं बैठना चाहिए दूसरा है कवी की क्या सलाय है तो उत्तर है कवी कहते हैं जब भी किसी पेड़ की छाया में अगर आप बैठना चाहें रहना चाहें सोना चाहें आराम करना चाहें तो कोई मोटा पेड़ खोजिए अब हम देखते हैं छटवी कुंडली जो है पानी बाढ़े नाओ में धर में बाढ़े दाम दोवात उलीचिये यही सयानों काम यही सयानों काम राम को सुमिरन कीजे पर स्वारत के काज सीश आगे धर दीजे कहें गिरधर कविराय बढ़ेन की यही बानी चलिए चाल सुचाल राखिए अपना पारी सब्दार्द देखिए बाढ़े यहने बढ़ना दाम यही धन पूलीचिये यहने निकालिए सयानों याने समझदारी परस्वारत याने परोपकार शीष याने सिर बारी बानी याने वानी सुचाल याने अच्छा आचरण अब इसकार समय लेजे गर्धर कभी कहते हैं कि अगर आप नाव में किसी नभी को पार कर रहे हैं और उसमें पानी भरने लग जाए तो पानी को जल्दी जल्दी बाहर निकालते रहना चाहिए ताकि नाव ने डूबे और आपके घर में धन संपदा की बाढ़ आ जाए पैसा बहुत आने लग जाए उसको भी पानी की तरह ही अच्छे कामों के लिए निरंतर खर्च करते रहना चाहिए यह यह ऐसा करना ही अच्छा काम माना जाता है अच्छा अच्रन माना जाता है ऐसा करते हैं कवे कवी कहते हैं कि राम की भक्ति कीजिए और परवकार के काम में लगे रहे और परस्वार्थ के लिए तो लोग अपना सिर भी काट कर देने के लिए तत पर रहते हैं फिर उसके सामने धन्वला क्या चीज है त रहा है कि हमेशा अच्छा चाल चलंच रहे आपका और अपना पानी रखिए अर्थाद अपना संभान प्रतुष्ठा बनाए रखिए यहाँ पर महावरा है कि अपना पानी बचाना प्रश्ण उत्तर करते हैं नाव में पानी और घर में धन बढ़ रहा हो तो क्या करना चाहिए उत्तर है ऐसे में दोनों हाथों से उसे खर्च करना चाहिए निकालना चाहिए नाव से पानी ओ घर से धन दूसरा परोपकार के लिए क्या करना चाहिए उत्तर है परोपकार के लिए जरूरत पढ़ने पर सिर्भी कटवाना पड़े तो उसके लिए हमें तयार रहना चाहिए तीसरा है बड़े बजुर्गों ने क्या कहा है उत्तर है बड़े बजुर्गों ने कहा है कि अच्छा चाल चलन और अपना मान संबान बनाए रखना चाहिए और अखरी कुंडली है राजा के दर्बार में जहिए समया पाए साई तहा न बैठिये जह को दे उठाए जह को दोई उठाए बोल अनबोले रहिए हसिये नहीं हाहाए बात पूछे ते कहिए कैंगरदर कविराए समय सों कीजे काजा अतियात और नहीं होए बहुर अनखई है राजा शब्दार देखिए समया याने समय अनबोले याने चुक हाय याने ठठा कर हसना आतुर याने हरबड़ी बहुर याने फिर अब इसकार समझ लेते हैं गिरदर कविराए कहते हैं कि कभी आपको समय मिले आउसर मिले तो राजा के दर्बार में अवश्य जाना लेकिन वहाँ जाने के कुछ तौर तरीके भी अपने मन में समझ लेना चाहिए एक तो यही है कि ऐसी जगे मत बैठिये जहां से कोई आकर आपको उठा दे तो जो आपको आपके लिए उचित आसन लगता हो वही बैठिये और बिना काम के कुछ भी मत बोहिए चुप चाप रहिए शांत रहिए हसी नहीं हाए अगर कोई ऐसी परिसिती आए जिसमें हसने का परियास करने का मौका मिले तो ठटा कर मत हसी है मंद मुस्कान के साथ उस हसी में शामिल हो जाईए बात पूछे ते कहिए और जब आप से कुछ पूछा जाए तभी बोलिए बिला पूछे मत बोलिए गिर्धर कभी कहते हैं कि इस तरह हर चीज किस समय पर क्या करना उसी के अंसार करना चाहिए अतियातुर नहीं हो यह जदा हरवड़ी भी नहीं दिखाना चाहिए कि आपको बूलने मिले आपको बात करने मिले आपको हसने मिले अगर आप ऐसा करेंगे तब ऐसे म बार बार अपने दरवार में बुलाएंगे प्रश्वत्तर करते हैं पहला है गिर्धर कभी राय कहां नहीं बैठने की सलाय देते हैं उत्तर कहते हैं उत्तर है कभी कहते हैं कि जहां पर कोई हमको उठा दे ऐसे इस्थाल पर हमको नहीं बैठना चाहिए दूसरा प्रश्ण है राजा के दर्वार में कैसा बेहर करना चाहिए तो उत्तर है कि राजा के दर्वार में शांत रहना चाहिए ठटा कर नहीं हसना चाहिए कुछ पूछा जाए तभी कहना चाहिए और जादा उतावला पन नहीं दिखाया जाना चाहिए तो यह थी गिर्धर कविराय की कुंडलिया और उस परादारित प्रश्टों के उत्तर क्रेपैसे शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद